गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं सभी? उम्मीद है सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए कुछ क्वेश्चन लेते हैं reasoning के। आज के क्वेश्चन जो वो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है और आज के जितने भी क्वेश्चन है वो जो वो series से रिलेटेड जो वो क्वेश्चन होंगे। आपको पता है कि कोई भी exam है जिसमें जो reasoning पूछी जाती है उसमें series से रिलेटेड तो क्वेश्चन बनता ही है, चाहे वो बड़े से बड़ा exam क्यों ना हो, चाहे वो बिल्कुल छोटे से छोटा exam क्यों ना हो, उसमें series का क्वेश्चन जो वो बनता ही है। बड़ा exam होगा उसमें जो वो series का जो लेवल रहेगा वो जो वो थोड़ा सा हाई रहेगा, ठीक है। आज का जो series का लेवल रहेगा हमारा वो जो बिल्कुल easy level रहेगा। तो देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चन है। आ, आ, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है और सब कुछ जो वो आपको समझ आने वाला है। ऐसा नहीं कि ज़्यादा टफ क्वेश्चन है, ठीक है, बिल्कुल easy level है। तो देखिए यहाँ पे जैसे लिखा है लुक एट दिस series, तो आपने इस series को देखना है अच्छे से। और यहाँ पे बोला है यहाँ पे डैश है तो इस नंबर पर जो वो क्या होगा, मतलब नेक्स्ट नंबर क्या होगा, ठीक है। ये लिखा है आगे कि what number should come next, तो आगे जो वो क्या आने वाला है, तो ऑप्शन भी है टेन, सिक्सटीन, थर्टीन, फिफ्टीन। तो देखिए ऐसे क्वेश्चनों में जो आपने क्या करना होता है, सबसे पहले तो आपने नंबर चेक करना है कि जैसे पैटर्न क्या चल रहा है। अगर जो वो एकदम से नंबर जो वो काफ़ी बड़ा हो गया, ठीक है, जैसे यहाँ पे टू है, फिर जो वो ट्वेल्व हो गया, फिर जो वो यहाँ पे ट्वेंटी फोर हो गया, तो ऐसा नंबर है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई होगा। यहाँ पे आपने मल्टीप्लाई वाला जो वो पैटर्न चेक करना है। लेकिन यहाँ पे अ, अगर कोई भी नंबर जो वो जैसे बड़ा नंबर नहीं, जैसे यहाँ पे ट्वेल्व है, इलेवन है, तो यहाँ तो बिल्कुल छोटा नंबर है, तो या तो प्लस होगा या तो माइनस हुआ होगा, ठीक है, बस दो ही जो वो आपने यहाँ पे काम करना है। या तो अगर बहुत छोटा नंबर हो गया तो इसका मतलब है डिवाइड हुआ होगा कुछ, ठीक है। तो देखिए तो यहाँ पे लिखा है ट्वेल्व, फिर इलेवन आ गया, इसका मतलब है कि माइनस वन हुआ, ठीक है, माइनस वन हुआ। इलेवन के बाद थर्टीन आया तो इसका मतलब है कि प्लस टू हो गया, ठीक है। थर्टीन के बाद ट्वेल्व आ गया तो माइनस वन हो गया, ट्वेल्व के बाद फोर्टीन आ गया, प्लस टू हो गया। देखिए पैटर्न क्या चल रहा है, minus one plus two minus one plus two, plus two हो गया, माइनस वन करिए, माइनस वन कर दिया, प्लस टू करना है, तो थर्टीन में प्लस टू किया तो fourteen fifteen, fifteen is the right answer. देखिए कितना अच्छा जो वो ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन जो वो हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। नेक्स्ट भी वैसे क्वेश्चन है, इसमें हाँ देखिए क्या लिखा है, इसमें लिखा है थर्टी सिक्स फिर थर्टी फोर है, ठीक है, बिल्कुल सेम है। थर्टी सिक्स थर्टी फोर कैसे आया होगा, थर्टी सिक्स में जो वो आ, दो माइनस कर दिया होगा तो माइनस दो, थर्टी फोर से थर्टी कैसे आया होगा तो प्लस सॉरी यहाँ पे माइनस फोर हो गया, ठीक है। थर्टी से ट्वेंटी एट कैसे आया, माइनस टू हो गया। ट्वेंटी एट से ट्वेंटी फोर कैसे आया होगा तो माइनस फोर हो गया, ठीक ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या पैटर्न चल रहा है, माइनस दो माइनस चार, माइनस दो माइनस चार, तो इसका मतलब माइनस दो माइनस चार होगा, पहले माइनस दो होगा तो माइनस दो होगा तो मतलब कि ट्वेंटी फोर में माइनस दो किया तो ट्वेंटी टू हो जाएगा, तो twenty two is the right answer. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है लुक एट द series, फिर से वही है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, सेवन फिर टेन है, सेवन के बाद टेन आया होगा तो प्लस थ्री हुआ होगा, यस प्लस थ्री लिख दिया मैंने। टेन के बाद एट आया है तो यहाँ पे माइनस टू हो गया, ठीक है। एट के बाद इलेवन आया है, इसका मतलब है nine ten eleven plus three हो गया, और इलेवन के बाद नाइन आया तो इसका मतलब है कि माइनस टू हो गया, ठीक है। आ, तो आगे जो वो यहाँ पे नाइन के बाद ट्वेल्व आया तो नाइन में जो प्लस हुआ होगा कुछ थ्री प्लस हुआ, ठीक है। देखिए क्या पैटर्न चल रहा है, plus three minus two plus three minus two plus three हो गया है, माइनस टू करना है, तो ट्वेल्व में जो माइनस टू करेंगे तो टेन हो जाएगा, ten is the right answer. Next देखिए, हाँ ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, देखिए। इसमें लिखा है टू, फिर वन लिखा, मतलब कि टू का हाफ़ हो गया, ठीक है, टू में से वन माइनस कर दिया। अब वन में से जो वो यहाँ पे वन अपॉइंट टू आया, ठीक है, इसको वन अपॉइंट टू बोलेंगे, फ्रैक्शन में है, ठीक है। आ, तो इसका मतलब हाफ़ है, तो मतलब कि एक का आधा हो गया, इसका मतलब कि हाफ़ हो रहा है, मतलब अगले वाला नंबर होगा तो पिछले वाले का हाफ़ होगा वो, ठीक है। तो टू का हाफ़ वन, वन का हाफ़ हाफ़, वन का हाफ़ हाफ़, ठीक है। तो हाफ़ का हाफ़ कितना होगा, जैसे हाफ़ का हाफ़ करना है, जैसे मान लो हाफ़ का हाफ़ करना है, जैसे हम लोग किसी का आधा करते हैं ना, तो हम लोग जो जैसे थ्री का हाफ़ करना है तो डिवाइडेड बाई टू करते हैं, ठीक है, थ्री का हाफ़ करते हैं तो डिवाइडेड बाई टू करते हैं। जैसे मैं जब वो हाफ़ वन का जो वो आधा करना है तो वन को डिवाइड करूँगा टू से, ठीक है। मतलब कि जिस भी नंबर का चाहे वो फ्रैक्शन ही हो, उससे अगर उसको अगर आधा करना है तो टू से डिवाइड करना है, सिंपल सा लॉजिक ही है। इसका मतलब मैंने जो वो आधे को आधा करना है, आधा मतलब वन अपॉइंट टू, इसको आधा करना है, इसका मतलब है कि टू से डिवाइड करना, तो टू से डिवाइड कर दिया मैंने इसको। अगर टू से डिवाइड कर दिया तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे फ्रैक्शन और ये ऊपर वाला तो फ्रैक्शन में है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर अंश और हर में है, नीचे जो वो अपॉन के नीचे भी एक नंबर है जो कि एक सिंपल सा नंबर है, ठीक है, लेकिन इसको फ्रैक्शन में मैं लिख सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पे टू के नीचे वन लिख दूँ तो ये भी फ्रैक्शन में बन जाएगा। अब फ्रैक्शन ऊपर भी है, न्यूमरेटर में भी फ्रैक्शन है, नीचे भी फ्रैक्शन है। अब जब ऊपर नीचे फ्रैक्शन हो तो उसको जब हम लोग मल्टीप्लाई करके रेसिप्रोकल करते हैं, वन अपॉइंट टू है, ऊपर वाला लिख लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। अब ये जो नीचे है टू अपॉन वन, इसको मैं डिवाइड, वैसे डिवाइड में काट सकता था, ऊपर वाले से ऊपर वाला करता है, नीचे वाले से नीचे वाला कटेगा, लेकिन यहाँ पे ऊपर ऊपर और नीचे जो वन टू है, टू वन है, तो ये नहीं कट रहा है, ठीक है। तो इस केस में आपने क्या करना था, ये जो नीचे वाला नंबर है ना टू अपॉन वन, इसको जो वो ऊपर जाके रेसिप्रोकल करना था, मल्टीप्लाई करना था, मतलब वो तो डिवाइड हो रहा है, लेकिन जब हमने इसको मल्टीप्लाई में चेंज कर दिया, डिवाइड हो रहा था मल्टीप्लाई में बनाया इसको, तो टू अपॉन वन का रेसिप्रोकल हो जाएगा, मतलब कि उल्टा हो जाएगा, टू अपॉन वन का वन अपॉन टू हो जाएगा। तो अब आपको पता होना चाहिए कि मल्टीप्लाई हम लोग कैसे करते हैं, बीच में मल्टीप्लाई है, ये भी फ्रैक्शन नंबर है, ये भी फ्रैक्शन नंबर है, तो इस केस में जब हम लोग न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से करते हैं, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से करते हैं, अंश को अंश से, हर को हर से मल्टीप्लाई करते हैं, तो one multiply one, two multiply two, ठीक है, वन वन जा वन, टू टू जा फोर, वन अपॉन फोर आ गया। बिल्कुल वैसे ही आपने करना, ठीक है। ये तो मैंने ऐसे ही समझा दिया आपको, वैसे आपको जो यहाँ पे पता चला होगा वन अपॉइंट टू है, वन अपॉइंट फोर है, फिर वन अपॉइंट एट आने वाला है, ठीक है, वन अपॉइंट एट के बाद जो वो क्या आएगा, ठीक है, तो आप सोचिए क्या आने वाला है, ठीक है। तो जैसे टू का डबल हो गया फोर, फोर का डबल हुआ एट, एट का डबल कितना होता है सिक्सटीन, वन अपॉइंट सिक्सटीन आएगा आगे, तो वन अपॉइंट फोर के बाद वन अपॉइंट एट आ जाएगा, ठीक है, वन अपॉइंट एट के बाद आ जाएगा सिक्सटीन, फिर वन अपॉइंट सिक्सटीन टू या थर्टी टू होता है, ठीक है, तो ऐसे चलेगा आगे। नेक्स्ट देखिए, और नेक्स्ट भी वैसे ही है कुछ क्वेश्चन, देखिए यहाँ पे यस, यहाँ पे लिखा है एटीन, फिर लिखा है टेन, एटीन और टेन, ठीक है। एटीन और टेन में क्या लॉजिक है, क्या हो रहा है यहाँ पे, एटीन टेन, फिर देखिए सेवेंटी लिखा है, फिर जो वो फिफ्टीन लिखा है। अच्छा, यहाँ पे जो वो आपके जो series है ना ऐसे बन सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इन दोनों के बीच ही रिलेशन होगा, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि फर्स्ट का जो वो थर्ड के साथ हो, फिर सेकंड का जो फोर्थ के साथ हो, ऐसे भी सीरीज़ बन सकती है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे जो वो फ़र्स्ट और थर्ड के बीच में जो वो माइनस टेन हो रहा है, फिर जो वो सेकंड मतलब कि यहाँ पे दो सीरीज़ साथ साथ में चल रही है, ठीक है, इनको आपने पहचाना था यहाँ पे। जैसे एक सीरीज़ तो एटी वाली चल रही है, एक सीरीज़ टेन वाली चल रही है। टेन के बाद फिफ्टीन आया मतलब कि यहाँ पे प्लस फाइव हो गया। फिफ्टीन के बाद नेक्स्ट नंबर यहाँ पे आएगा, प्लस प्लस फाइव हुआ पहले, ठीक है। तो आगे भी प्लस फाइव होगा मतलब फिफ्टीन में प्लस फाइव करना है तो ट्वेंटी हो जाएगा। तो ट्वेंटी यहाँ पे आंसर होगा, लेकिन आप इसको समझिए पैसे पहले ढंग से कि यहाँ पे अगर मान लो सिक्सटी के ट्वेंटी के आगे पूछा होता तो क्या होता, देखिए तो एटी वाली सीरीज़ आपने देखनी थी, तो एटी के बाद जो वो यहाँ पे माइनस टेन हो गया, फिर सेवेंटी के बाद सिक्सटी आया तो माइनस टेन हो गया, सिक्सटी के बाद जो वो यहाँ पे फिफ्टी आने वाला है माइनस टेन हो जाएगा, ठीक है। तो एक सीरीज़ में जो वो माइनस टेन हो रहा है और एक सीरीज़ में प्लस फाइव होता चला जा रहा है, तो यहाँ पे सिक्सटी के बाद पूछा है तो फिफ्टी के बाद वो ये वाला नंबर आएगा तो प्लस फाइव हो जाएगा, twenty is the right answer, ठीक है। तो चलिए कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है अभी देखिए। इसमें ऐसा होता है कि जैसे यहाँ पे बीच में जो वो दो बिंदु लगे हैं मतलब कि विसर्गे लगी हैं, ठीक है। तो ए जो वो इससे रिलेटेड है, फिर आपको यहाँ पे बोला होगा कि ए वाला किससे रिलेटेड होगा, ठीक है। तो ए जैसे जो वो इससे रिलेटेड है वैसे ही ए भी उससे रिलेटेड होना चाहिए, ठीक है। ऐसा ऐसे क्वेश्चन भी बहुत सारे पूछे जाते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे पॉ लिखा है, ठीक है, पी ए डब्ल्यू, तो ए क्या होता है, एक प्रकार से पंजा होता है कैट का, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि ए किसका पंजा होता है, हुप, ठीक है, एच डब्ल्यू एफ, ए किसका पंजा होता है, तो जो वो हॉर्स का होता है, याद रखिए। देखिए इसको तो याद रखना भी ईजी है, देखिए एच से हॉर्स और एच से हुफ, ठीक है, तो इसको आप याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट। एक और है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है सेफ, सेफ मतलब सिक्योर, ठीक है, प्रोटेक्ट मतलब गार्ड, ठीक है, तो गार्ड होगा इसका सही आंसर। एक और है, आ, हाँ यहाँ पे देखिए, मेल्ट मतलब लिक्विड, मेल्ट मतलब कि मेल्ट होके वो लिक्विड बन गया, आ, तो फ्रिज होके वो क्या बनेगा, फ्रिज होके एक तो आइस बन जाएगा सॉलिड, तो यहाँ पे देखिए लिक्विड में बोला है तो यहाँ पे इसका आंसर सॉलिड होना चाहिए, ठीक है, मेरे ख्याल से यहाँ पे सॉलिड, देखिए क्योंकि मेल्ट है, मेल्ट मतलब पिघल गया तो फिर वो लिक्विड बन गया, ठीक है, तो लिक्विड में पूछा है, ठीक है, सॉलिड लिक्विड गैस आपने सुना है, तो फ्रिज, फ्रिज बन के फ्रिज हो गया तो वो जो वो सॉलिड बनेगा, ठीक है, तो सॉलिड चाहे वो आइस हो या कुछ और हो, लेकिन बनेगा तो सॉलिड, ठीक है, तो सॉलिड इसका सही आंसर होगा। देखिए एक और है यहाँ पे, ये भी काफ़ी अच्छा है। देखिए यहाँ पे लिखा है इंडेक्स और एक लिखा है ग्लोसरी, एक लिखा है चैप्टर, एक लिखा है बुक। तो इनमें से पूछा है इसने कि कौन सा जो वो आपको अलग सा लग रहा है, कौन सा ऑड लग रहा है यहाँ पे, ठीक है। इन चारों में से कोई एक जो वो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, not belong to the other, मतलब कि तीन जो वो यहाँ पे एक समान है, बाकी एक जो वो अलग सा है, ठीक है। तो देखिए एक प्रकार से अगर देखें तो बुक के ये जो बुक के अंदर वाले टाइप है सारे, ठीक है, जैसे टाइप तो नहीं, जैसे चैप्टर जो बुक के अंदर होता है, ग्लोसरी जो वो एक प्रकार से जैसे कुछ स्पेशल सब्जेक्ट है तो वो लिखे होते हैं, एक लिस्ट होती है इनकी, तो इसको जो वो ग्लोसरी बोलते हैं, ठीक है, बुक के अंदर।
जैसे डेफिनेशन जो वो अलग से लिखी है कुछ स्पेशल, ठीक है, तो उसको जो ग्लोसरी बोलते हैं। इंडेक्स भी आपने सुना, इंडेक्स सबसे पहले होता है, ठीक है। तो ये जो वो बुक के साथ, बुक के अंदर यूज होने वाले जो वो पार्ट है, टाइप है, ठीक है। लेकिन ये बुक जो वो एक तो बुक है, तो बुक जो वो यहाँ पे सीधा सा ऑड है, बाकी ये तीनों जो बुक के पार्ट हुए, तो यहाँ पे बुक जो वो अलग होगा, book is the right answer. एक और है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है कि ऑड मैन आउट, ठीक है। तो ऑड कौन सा लग रहा है आपको? अगर यहाँ पे देखें ट्राइबल ए अनइम्पॉर्टेंट, ठीक है, और यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिखा है तो एक दूसरे एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट है। यहाँ पे लिखा है इनसिग्निफिकेंट, ठीक है। तो एक प्रकार से अगर इसको देखें ट्राइबल और अनइम्पॉर्टेंट देखें या इनसिग्निफिकेंट देखें, तो ये जो वो आपस में जो वो एक प्रकार से सिनोनिम लग रहे हैं, ठीक है, ये तीनों। बाकी इंपॉर्टेंट तो बिल्कुल अलग है, अलग है इनसे, ठीक है। तो important is the right answer, ये जो वो ऑड सा लग रहा है बीच में, तो इंपॉर्टेंट ऑड है। आ, एक और है यहाँ पे शायद लास्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है विंग और यहाँ पे लिखा है फिन एफ आई एन, और एक लिखा है वीक वी ई ए के, और एक लिखा है R U double D E R rudder, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो मेरे ख्याल से आ, ये जो वीक होती है ना, ये होती है चोंच, ठीक है, इसको चोंच बोलते हैं, चोंच। आ, लेकिन ये सभी विंग और एफ आई एन हो गया और R U double D E R हो गया, ठीक है, ये सभी जो वो मेरे ख्याल से जो भी एरोप्लेन होता है, ठीक है, उसके सारे पार्ट हैं। तो ये तीनों तो एरोप्लेन के पार्ट हो गए, बाकी ये जो वीक है, ठीक है, वी ई ए के, तो ये जो वो चोंच होती है, तो ये जो वो C is the right answer, ठीक है। तो बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। Okay, thank you.